Hello guys, welcome to my channel PK commerce study. आज की इस वीडियो में मैं बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाई हूँ इंटरप्रेनरशिप का। तो गाइस मैं बता दूँ, पिछले वीडियो में हम लोग पढ़े थे उद्यमी तथा उद्यमिता के मीनिंग को। तो आज हम लोग देखेंगे उद्यमी तथा उद्यमिता में क्या-क्या अंतर है। गाइस ये क्वेश्चन एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो केयरफुली वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपके एग्ज़ाम में आए तो आप इजीली इसका आंसर दे सके। तो चलिए देखते हैं उद्यमी तथा उद्यमिता में क्या-क्या अंतर है। हम लोग पिछली वीडियो में पढ़े थे उद्यमी का मीनिंग, तो मैं फिर से एक बार उद्यमी का मीनिंग को बता दूं कि उद्यमी वह होता है जो एक व्यक्ति किसी व्यवसाय को चलाने के लिए रिस्क उठाता है और इस रिस्क को लेते हुए व्यवसाय को प्रारंभ करता है। यानी एक साधारण व्यक्ति जो बिजनेस करता है और बहुत सारे जोखिमों को झेलते हुए व्यवसाय को चलाता है, वही उद्यमी कहलाता है। और जो उद्यमी के द्वारा कार्य किए जाते हैं उस प्रक्रिया को उद्यमिता कहा जाता है। यानी पहला पॉइंट है, उद्यमी एक व्यक्ति होता है। जैसे हम भी एक बिजनेस कर सकते हैं, आप भी एक बिजनेस कर सकते हैं, आप भी एक उद्यमी हो सकते हैं और हमारे द्वारा जो कार्य बिजनेस में किया जाएगा उसे ही उद्यमिता कहते हैं। यानी उद्यमिता एक प्रक्रिया है। दूसरा पॉइंट है, उद्यमी एक आयोजक है। यानी जो व्यवसाय को प्रारंभ किया जाता है तो एक व्यक्ति के द्वारा ही व्यवसाय का आयोजन किया जाता है, इसीलिए उद्यमी एक आयोजक है, जबकि उद्यमिता एक संगठन है। यानी उद्यमी के द्वारा बहुत सारे व्यवसायी एक दूसरे के साथ में मिलकर व्यवसाय को चलाते हैं एक संगठन बनाकर, इसीलिए उद्यमिता को एक संगठन के रूप में माना जाता है। तीसरा पॉइंट है, उद्यमी एक नवीनतम प्रक्रिया लाने वाला है। यानी जो व्यक्ति व्यवसाय को चलाता है वो नए-नए व्यवसाय में नई-नई चीज़ों का निर्माण करने के बारे में सोचने वाला होता है, इसीलिए उद्यमी को एक नवीनतम प्रक्रिया लाने वाला कहा जाता है। जबकि उद्यमिता एक नयापन होता है। यानी उद्यमी के द्वारा जो कार्य किया जाता है उसी से एक वस्तु नया निर्माण करता है तो एक नयापन सा हो जाता है।
चौथा पॉइंट है, उद्यमी एक प्रेरक है, जबकि उद्यमिता एक प्रेरणा, यानी एक व्यक्ति के द्वारा जो कार्य किया जाता है और करने के बाद जो फल मिलता है उसी से उद्यमी मोटिवेट होता है और व्यवसाय को अच्छे तरीके से चलाने के लिए और आगे सोचता है। पांचवा पॉइंट है, उद्यमी एक निर्माता होता है, यानी वस्तु का निर्माण करने वाला होता है, जबकि उद्यमिता एक सृजन करता होता है, उस वस्तु को बाजार में लाके प्रस्तुत करता है, वो उद्यमिता है। छठा पॉइंट है, उद्यमी एक कल्पना करने वाला व्यक्ति होता है, यानी जो व्यवसाय को चलाता है वही व्यवसाय के बारे में एक कल्पना करता है कि व्यवसाय को किस तरह चलाना है, नहीं चलाना है, तो एक व्यक्ति ही व्यवसाय के बारे में कल्पना करता है, जबकि उद्यमिता एक कल्पना है, जबकि कुल कल्पना का ही रूप है। सातवां पॉइंट है, उद्यमी एक नेता है, यानी जो व्यवसाय को चलाता है वो एक नेता के रूप में भी कार्य करता है, क्योंकि जो व्यक्ति व्यवसाय का मालिक होता है वो अपने अंदर के कर्मचारियों को वो गाइड करता है, ऑर्डर देता है और उसे समय समय पर समझाता भी है। इसीलिए उद्यमी को एक नेता भी कहा जाता है, जबकि उद्यमिता एक नेतृत्व है, यानी लीडरशिप करता है। आठवां पॉइंट है, जो व्यक्ति जोखिम रिस्क उठाता है और संसाधनों की व्यवस्था करता है वह उद्यमी कहलाता है। यानी बात वही है कि जो व्यक्ति रिस्क उठाते हुए कि भविष्य में क्या होगा नहीं होगा, ये बातों को बिना सोचे समझे व्यवसाय को चलाता है, व्यवसाय के संसाधनों की पूर्ति करता है, उसे ही उद्यमी कहा जाता है। जबकि वास्तव में उद्यमी द्वारा किया गया कार्य को उद्यमिता कहा जाता है। यानी जो जो उद्यमी एक कार्य को करता है व्यवसाय को चलाने में, उसे ही उद्यमिता कहा जाता है। नौवां पॉइंट है, उद्यमी नीतियों का निर्धारण करता है, यानी व्यवसाय को चलाने के दौरान उद्यमी ही नीति का निर्धारण करता है जिसके अनुसार से व्यवसाय के कर्मचारी कार्य करते हैं, जबकि उद्यमिता एक नीति है।
दसवां पॉइंट है, उद्यमी एक प्रबंधक भी हो सकता है। हाँ, ये सच है कि उद्यमी एक प्रबंधक भी हो सकता है, क्योंकि अपना व्यवसाय को अच्छे तरीके से चलाने के लिए वो अपने तरह से अपनी व्यवसाय की चीज़ों को, कच्चे माल, मटेरियल्स और वर्कर्स को किस तरह से मैनेज करना है, उसको कितनी सैलरी देना है, सारी चीज़ों का प्रबंध खुद कर सकता है, जबकि उद्यमिता प्रबंधक का एक नियम होता है। ग्यारहवां पॉइंट है, उद्यमी व्यवसाय का स्वामी होता है, यानी व्यवसाय का उद्यमी स्वयं मालिक होता है, जबकि उद्यमिता द्वारा व्यवसाय में जो कुछ किया जाता है वह उद्यमिता ही है। चलिए अब हम लोग देखते हैं वेरियस ऑफ इंटरप्रेन्योरशिप, यानी उद्यमिता की बाधाएँ, यानी एक व्यवसाय को चलाने में किस तरह की बाधाएँ आती है और किन किन बाधाओं का सामना करना पड़ता है एक उद्यमी को। पहला पॉइंट है इन्वायरमेंटल बैरियर्स, यानी कि पर्यावरण की बाधाएँ। जब भी व्यवसाय को चलाया जाता है तो पर्यावरण के अनुसार से उद्यमी को बाधाओं का सामना करना पड़ता है। कभी कभी समय पे माल नहीं मिलते हैं और माल मिलते हैं तो पूंजी की व्यवस्था नहीं हो पाती है, तो टाइम टू टाइम अवेलेबल नहीं हो पाता है। इसीलिए पहले सबसे ज़्यादा रॉ मटेरियल की बाधाएँ आती है कि व्यवसाय को चलाने के लिए रॉ मटेरियल की व्यवस्था कैसे की जाए। दूसरा है लेबर, यानी श्रमिक कर्मचारी, यानी एक उद्यमी को यह भी सामना करना पड़ता है कि जब वह व्यवसाय को प्रारंभ तो कर लेता है, लेकिन टाइम पे कभी कभी कर्मचारियों का अभाव हो जाता है, वर्कर्स नहीं मिलते हैं, या फिर वर्कर्स मिलते हैं तो वो कर्मचारी ज़्यादा सैलरी मांगते हैं, तो इसमें भी ये समस्या आ जाती है। तीसरा है मशीनरी, यानी कि जो व्यवसाय में मशीनों की आवश्यकता पड़ती है तो समय पे पूंजी के कारण मशीनरी की व्यवस्था नहीं हो पाती है। चौथा है लैंड एंड बिल्डिंग, यानी जो जिस समय एक उद्यमी व्यवसाय को प्रारंभ करना चाहता है तो व्यवसाय प्रारंभ करने के लिए उसे भवन और बिल्डिंग, लैंड एंड बिल्डिंग की आवश्यकता होती है। तो एक उद्यमी को यह भी सामना करना पड़ता है कि उसे अपना खुद का एक लैंड बिल्डिंग होना चाहिए और नहीं तो रेंट पे लेकर भी व्यवसाय को प्रारंभ करता है, तो समय पे पैसे नहीं होने के कारण भी बाधाएँ आती है।
पांचवा नंबर है इंफ्रास्ट्रक्चर समर्थन। दूसरा पॉइंट है फिनेंशियल बैरियर्स। उद्यमी तो किसी तरह से व्यवसाय को प्रारंभ कर लेता है शुरू में, लेकिन बाद में वित्तीय बाधाओं का सामना करना पड़ता है। उसे पूंजी की व्यवस्था अवेलेबल नहीं होने लगती है, क्योंकि व्यवसाय के बारे में पूरी जानकारी नहीं होती है। तीसरा पर्सनल बैरियर्स यानी व्यक्तित्व बाधाएँ। पहला है लैक ऑफ ऑफ कॉन्फिडेंस, यानी आत्मविश्वास में कमी हो जाती है। अगर व्यवसाय में थोड़ा सा भी लॉस हो जाता है तो आत्मविश्वास कम हो जाता है। बी नंबर है लैक ऑफ ऑफ मोटिवेशन। जब व्यवसायी अकेले में करता है तो एक उद्यमी को मोटिवेट करने के लिए भी कोई होना चाहिए। उस टाइम उसे मोटिवेट कोई नहीं कर पाता है तो इससे भी वो डीमोटिवेट हो जाता है। तीसरा नंबर है सी नंबर में लैक ऑफ ऑफ पैसेंस। वो अपने में पैसेंस नहीं रख पाता है। धैर्य की किस्मत, यानी वो अपने किस्मत को दोष देने लगता है कि अब लगता है ये व्यवसाय हमसे नहीं हो सकता है। डी नंबर है इनएबिलिटी टू ड्रीम। ड्रीम करने में असमर्थता, यानी अपने सपनों के बारे में सोचने पे मजबूर होने लगता है और वह असमर्थ फीलिंग करने लगता है कि अब लगता है व्यवसाय बंद हो जाएगी। यानी व्यवसाय को चलाने के लिए एक आत्मविश्वास का होना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए समय पे किसी का मोटिवेट करना भी बहुत ज़रूरी होता है। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आप लोग उद्यमी तथा उद्यमिता के अंतर को बहुत ही अच्छे से समझें। ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। और कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ कि आपको कैसा क्वेश्चन का आंसर चाहिए। धन्यवाद।